साम लेकुम स्टूडेंट्स आज के लेक्चर के अंदर हम एक मोस्ट इंपॉर्डेंट कोस्चन इनर्ड पेर अफेक्ट इन 4A ग्रोप एलिमेंट्स वो डिसकस करने लगें लेकर बच्चों इसके लिए एक जेन में चीज़ रखें कि इनर्ड पेर अफेक्ट एक दो लाइनों में नहीं समझाएगा आपको इस वीडियो को बड़े दिहान से देखना होगा तब यह आपको टापिक क्लियर होगा क्योंकि जब यह बच्चा बुक से लिडिंग करता है तो देखा गया है कि बच्चे के पले कुछ नहीं पड़ता इसलिए बहुत डिस्टरब होता है लेकर इन्शालला इस लेक्चर के बाद आप फील करेंगे कि आपको बुक की एक एक लाइन भी क्लियर होग चुकी है जिर्शालला इस टू होती है या एन पी टू होती है ए यह जनल ःक्रानिक कंफिरेशन अभी मैं लिख को खम. अगर बचो पुर इंपी टू इलेक्टरान बांweltिंग में यीूज्ज़ करें नएस टू इलक्टरान बांडिंग में यूज़ न करें ये basically lone pair के तौर पे एक्ट करें या non-bonding electron pair के तौर पे काम करें इस pair of electron को inert pair कहते हैं और इसके effect को inert pair effect कहते हैं पिर देख लें जो 4A group element हैं इनकी general electronic configuration NS2 है और NP2 है अगर four group element NP2 electron bonding में यूज़ करें NS2 electron bonding में यूज़ न करें बलकि ये lone pair के तोर पे act करें या non bonding pair के तोर पे act करें इस pair of electron को inert pair का जाता है और इस effect को inert pair effect का जाता है इसी को मैंने अपनी wording में लिख दिया अब अच्छोगी inert pair effect की definition the NS2 electron pair remain inert the NS2 electron pair remains inert and does not take part in bond formation this pair of NS2 electron is called inert pair of electrons and effect is called inert pair effect बच्चोग एक दफ़ा फिर देख लेते हैं कि जो four group element हैं उनकी general electronic configuration NS2 होती है और NP2 होती है अगर वो NP2 electron bonding में यूज करें NS2 electron bonding में यूज ना करें जो NS2 electrons होते हैं ये basically lone pair कहलाते हैं या inert pair कहलाते हैं और इस effect को inert pair effect कहते हैं four a group element हों या कोई भी group element हों inert pair effect top से bottom increase करता है इसलिए एक line मैंने लिखी inert pair effect increases down the group बच्चे कुछ चीज़ें और भी मैं लिखने लगा हूँ यहां पे जैसे inert pair effect कहां किन groups में मौजूद होता है एक तो आपको पता होना चाहिए बच्चों के जो हमारे पास post transition element है post transition element इन के अंदर ये पाये जाता है post transition elements अब कुछ बच्चों के लिए ये terminology भी मुश्किल है तो इसको मैं और असान कर देता हूँ यानि जो D block elements हैं उनके बाद जो elements आते हैं आपको बता है D block elements में देखें तो पहले first A second A उनको छोड़ दें तो फिर दरम्यान में D आते हैं फिर आगे 3 A आते हैं तो inner pair effect एक तो याद रखें 3 A group element में होता है जिसको हम नाम देते हैं बच्चों boron family carbon family C से दिनौड करते हैं और 5 A group element में भी होता है और उसको हम nitrogen family कहते हैं उसको N से हम दिनौड करらे हैं तो बच्चों एकτο याद रखें inner pair effect 3 A group element में भी हो सकता है 4 A group element में भी हो सकता है 5 A group element में भी हो सकता है और इन 3 ll time groups में top से bottom increase करता है ये बात इसलिए बताई कि बच्चो बहुत सरे बच्चे इंट्री टेस्ट की प्रिपरेशन भी यहां से कर रहे होते हैं तो उनके लिए multiple choice में इस तरह की बात बता दी जाती है साथ बच्चो हमारे पास एक तो हमें ये समझ आ गया कि इनर्ड पेर अफेक्ट ना तो फस्ट ए में होता है ना आपके पास जो है फाइव ए के बात सिक्स ए या सेवन ए ये आखिर वाले हैं उन में नहीं होता बलकि ये बेसिकली तीन ग्रुप में स्टडी किया जाता है थ्री ए 4A और 5A ग्रुप एलिमेंट्स के अंदर हम ये इनर्ड पेर अफेक्ट जो है वो स्टडी करते हैं अब इनर्ड पेर अफेक्ट को जरा डीटेल से जो है वो डिसकस करते हैं कि इनर्ड पेर अफेक्ट है क्या डिफिनेशन तो आपके सामने लिखी हुई है इनर्ड पेर की हम क्योंकि डिसकुशन कर रहे हम फैडरल की बुक को फालो कर रहे हैं तो इसलिए हम अपने लेक्चर के मताबिक कार्बन होगा सिलिकान होगा इस ग्रूप में जर्मीनियम होगा टिन होगा और लेड होगा इसके लिए हमने अब्रिवेशन बनाया होता है बचो ससी गई पजाब ये भी बचे कहते रहते हैं या कैन सिली जर्मन स्पीक पंजाबी कैन सिली जर्मन स्पीक पंजाबी इस तरह भी हम बना लेते हैं कि ये अलिमेंट हमें तरतीब से याद हो ये हमें अभी तो इनकी इंपॉर्टनस का अंदाजा नहीं है जब हमें जनरल ट्रेंड आ बन जाएगी 2s2 और 2p2 इसके electronic configuration बन जाएगी 3s2 3p2 इसकी बन जाएगी 4s2 और 4p2 इधर आजाएगा 5s2 और 5p2 इनकी बन जाएगी 6s2 और 6P2 यहां तक भी बात समझाती है एक और चीज़ भी मैं साथ ही लिख देता हूँ बच्छो यह जो कार्बन है यह आपको पता है सिर्फ प्लस फूर वाले कंपॉंड ज़्याद तर बनाता है या प्लस फूर या माइनस फूर ठीक है अब हमारे पास इसी ट्रिके से सिलिकान जो है वो हमारे पास प्लस फूर वाले कंपॉंड ज़दा बनाता है जबकि जर्मीनियम और टेन के पास आप्शन है यह प्लस टू वाले कंपॉंड भी बनाते है और प्लस फूर वाले भी बनाते है इसी त्रिके से ये भी हमारे पास प्लस टू वाला कमपॉंड भी बनाता है प्लस फूर वाला भी बनाएगा इसी त्रिके से हमारे पास ये प्लस टू भी बनाएगा और प्लस फूर भी बनाएगा शुरू में तो आप देखें प्लस टू बनते ही नहीं है फिर आएस्ता प्लस टू बनना शुरू हो जाते हैं और आखर में जाके प्लस टू बिलकल ही स्टेबल हो जाता है अब हमें हमारे पास एक और इनके अगर मैं आप से कहूँ जनरल अलेक्टरानिक कन्फिगरेशन अगर आप इनकी कर दें तो देखें यह आपने अब अबराल अलेक्टरानिक कन्फिगरेशन लिखी अगर यह टू है अगर यह थ्री है तो इदर भी थ्री है यहां फोर है तो की मिलाकर हम लिख सकते हैं NS2 और NP2 ये हमारे पास इनकी electronic configuration जनरल electronic configuration आफ 4A group element बन जाएगी एक बच्छो और चीज़ हमने याद करनी है कि positive two oxidation state क्योंकि ये previous lecture में मैं पढ़ा चुका हूँ इसकी stability top से bottom increase हो रही है जी due to inner pair effect ये मैंने आपको कहा था कि आज के lecture के अंदर आपको अच्छा समझा जाएगा positive two oxidation state की stability top से bottom increase हो रही है और जो हमारे पास comparison में positive four oxidation state की stability top से bottom जो है वो decrease हो रही है positive four oxidation state की stability top से bottom decrease हो रही है ये भी हमें एक line याद हो गई अब हमें एक तो याद रखना है कि अगर हमारे पास जो four a group element है अच्छा ये होता क्यों है inner pair effect होता क्यों है बच्छो इसको बिल्कुल मैं end पे जाके explain करूंगा कि ऐसा क्यों होता है यानि inner pair effect क्यों top से bottom increase करता है और सबसे एंपी टू एलेक्ट्राण बांडिंग में यूज करेगा तो फिर वो प्लस टू oxidation state शो करेगा इसलिए एक line लेक लेते हैं कि वेन अगर एंपी टू एलेक्ट्राण्स आर लास्ट अगर एंपी टू एलेक्ट्राण लास्ट हों तो हमारे पास stable oxidation state होगी stable oxidation state stable oxidation state plus two होगी यह हमारे पास होगी यह जो stable oxidation state होगी वो हमारे पास plus two होगी अब अगर मैं इनको comparison करता हूँ comparison में लेके चलता हूँ तो बच्चो मेरे पास क्यूंकि आपको बता है कार्बन और सिलिकान में जो है वो बेसिकली positive two oxidation state शो ही नहीं करते हैं उनमें inner pair होता ही में यूज हों NS2 electron bonding में यूज नहीं तो फिर मेरे पास stability order यह चलेगा के GE positive two यह जो होगा यह less stable होगा क्योंकि positive two oxidation state की stability top से bottom increase कर रही है due to inner pair effect इसमें inner pair effect कम है इसलिए यह कम stable होगा इसी तरीके से SN positive two से और SN positive two जो है वो कम stable होगा PB positive two से अभी हमें एक order याद हुआ कि अगर कोई भी four group element NP2 electron bonding में यूज करता है NS2 electron bonding में यूज नहीं करता तो वो inner pair effect show करेगा और inner pair effect top से bottom increase करता है तो germanium की positive two oxidation state less stable होती है tin से और tin की positive two oxidation state less stable होती है lead से अब एक और बात when all NP2 and NS2 electron are lost अगर सारे NP2 और NS2 electron last हो जाएं तो फिर stable oxidation state जो होगी वो positive four होगी और positive four oxidation state की stability top से bottom decrease कर रही है सिर्फ comparison हम इन तीनों में करेंगे बिटा वज़ा यह है कि यह तो variable oxidation state show ही नहीं कर रहा तो इनको अपस में compare करना है तो मैंने कहा कि जब when short में थोड़ी सी एक line लिख लेते हैं when all NP2, NS2 and NP2 electron are lost electron are lost तो stable oxidation state क्या होगी बचो stable oxidation state plus four होगी उस वकत उनकी stable oxidation state जो है वो plus four होगी यानि वो plus four oxidation state में stable होगे वो plus four oxidation state show करेंगे अब हम top से bottom आते हैं तो जी positive four जो है यह less stable है यानि आपके पास यह more stable है क्योंकि stability top से bottom positive four की decrease हो रही है यह more stable होगा 10 के plus four से और 10 का plus four वाले compound ज़्यादा stable होगा lead के positive four वाले compound से यहां तक भी हम बात पहुँच चुके हैं कि बच्चों अगर N-P2 electron भी यूज हो रहे हैं N-S2 electron N-P2 और N-S2 दोनों यूज हो रहे हैं तो positive four oxidation state element शो करेगा और अगर वो positive four oxidation state शो करेगा तो उस form में अगर वो मुझे stable नगर आ रहा है अब हम एक और order निकालना चाहरे हैं कि plus two और plus four को अपस में compare करें इसके 10 के plus two को plus four से अपस में compare करें तो हम इसके जगए एक heading create कर लेते हैं oxidizing and reducing properties oxidizing and reducing properties oxidizing and reducing properties में अगर हम चलते हैं तो बच्चों आप जर्मीनियम के आपस में दोनों compound compare करते हैं यह याद रखें कि यह जो बात हो रही है comparison में चल रही है तो बच्चों हमें पता चला कि शुरू में तो plus two बनना शुरू हुआ फिर थोड़ा सा stable हुआ और end पे जाके more stable हुआ तो अब जब जर्मीनियम के दो compound compare करते हम तो जर्मीनियम का पता चलता है कि जो जर्मीनियम का plus two वाला compound है वो less stable है इसलिए वो electron हमेशा last करता है और last करके plus two से plus four में convert होने की कोशिश करता है plus electron last हो गया यह खुद oxidize हो गया अगर बच्चों यह खुद oxidize हो गया है तो लाजमी बात है यह आपके पास less stable चीज़ है less stable और यह आपके पास जो बनने वाली प्रोड़क्ट है comparison में यह आपके पास है more stable यह है more stable यह plus two से plus four में जा रहा है अगर यह plus two से plus four में जा रहा है तो खुद तो oxidize हो रहा है देखो plus two से plus four में जा रहा है खुद आक्सिडाइज हो रहा है दूसरों को क्या करेगा reduce ये reducing agent कहलाएगा plus two वाले compound इसके reducing agent होंगे क्योंकि वो खुद आक्सिडाइज होते हैं दूसरों को reduce करते है और अगर प्लस 4 वाला है तो इसके पास option है क्योंकि दो यह oxidation state है यह प्लस 4 से वापस अगर प्लस 2 में आएगा खुद reduce होगा अगर खुद reduce होगा दूसरे को oxidize करेगा तो इसके प्लस 4 वाले compound होंगे यह सारे के सारे oxidizing agent कहलाएंगे यह oxidizing agent है इसी तरीके से अगर हम जर्मीनियम के बाद तिन पे आते हैं तो मेरे पास तिन है इसका प्लस 2 वाले compound देखा गया है comparison में ज्यादा stable है इसलिए प्लस 2 से यह electron loss करके प्लस 4 वाले compound में convert होने की कोशिश करता है प्लस 2 electron loss हो जाते है यह oxidize हो रहा है इस वक्त लाज़ पास इस वक्त more stable है more stable फार्म है इसकी और अगर यह प्लस 2 से प्लस 4 में जा रहा है तो खुद तो oxidize हो रहा है दूसरे को reduce कर रहा है यह reducing agent compound कहलाएगा reducing agent और यह वाले compound इसके जो है वो कहलाएंगे oxidizing agent oxidizing agent यह हमारे पास है इसी तरीके से बचो जब हम आते हैं lead की ओपर तो lead बिलकल different behavior शो करता है बच्चों lead क्या कर देता है lead ऐसे शो करता है कि वो plus 4 वाला compound उसका less stable होता है यह फूर नहीं ही दो electron gain करता है reduce होता है plus 2 वाले में convert होने की कोशिश करता है यह वाले में convert होने की कोशिश करता है अब आपको पता है कि यह आपके पास less stable less stable और ये compound जो इसका है वो more stable में convert हो जाता है more stable में convert हो गया तो लाजमी बात है प्लस 4 वाला जब प्लस 2 में जा रहा है तो खुद तो reduce हो रहा है दूसरे को क्या कर रहा है लाजमी बात है बच्चो अगर खुद reduce हो रहा है दूसरे को oxidize कर रहा है यह plus 4 वाला compound इसका oxidizing agent कहलाता है oxidizing agent और यह वाला जो इसका compound कहलाता है plus 2 वाला यह कहलाता है reducing agent reducing agent क्योंकि खुद तो plus 2 से plus 4 में जाएगा तो oxidize होगा दूसरे को reduce करेगा तो मेरे पास एक और stability order आ गया बच्चों अब एक तो order याद हो गया 2 oxidation state का यह order है stability order plus 4 oxidation state का stability order मेरे पास यह है अब इनका एक और stability order जो है वो मैं यहां लिखने लगाऊ stability order क्या होगा कि पता चला कि plus 2 वाला plus 4 में जानी की कोशिश करता है less stable से more stable एक तो हमें यहाँ पर याद हो गया कि जो germanium का है plus 4 वाला compound plus 2 वाला compound यह less stable है plus 2 वाला compound less stable है GE positive 4 वाले से एक तो यह चीज़ याद हो गए second हमारे पास अब 10 के compound देखते हैं तो देखो यह less stable है यह more stable है practically देखा गया तो इससे पता चला कि 10 का plus 2 वाला compound less stable है किस से जी SN positive 4 वाले से यह भी एक order याद हो गया अब इसी तरह किसे जब lead पे पहुंचे तो बच्चो lead ने बिलकल unique behavior शो किया उसका जो plus 2 वाला compound है वो greater है यानि more stable है किस से plus 4 वाले compound से और ऐसा क्यूं हुआ बच्चो अब बात सुनने वाली है ऐसा क्यूं होता है आपको बच्चो एक दफ़ा फिर इदर देखना है आपको पता है कि top से bottom आ रहे है तो हमारे पास इन के अंदर D और F आर्बिटल की तदाद बढ़ती जा रही है जैसे आपको पता है कि D आर्बिटल 3 से शुरू होता है और F आर्बिटल जो है वो हमारे पास 4 से शुरू होता है 4 F होता है 3 F नहीं होता D 3 होता है 2 D आर्बिटल नहीं होता इससे आगे शुरू होता है इसके पास D आर्बिटल मौजूद है F नहीं है इसलिए इसमें इनर पे है उस तरह और वो F भी इनर नहीं है आउटर है इसलिए उसमें ऐलेक्टrان ही नहीं है वो effect नहीं श करेगा अच्छा इसके पास 3D होगा ठीक है? इसके पास 3D होगा इसके पास 3D भी होगा और 4FC भी होगा अच्छा अच्छा लेड के पास क्या होगा बचो? लेखे 6S2, 6P2 तक जाना है तो इसमें 3D भी पढ़ाऊगा, 4F भी पढ़ाऊगा, 4D भी पढ़ाऊगा और 5D भी पढ़ाऊगा और 5F भी पढ़ाऊगा इनर जो D और F अरbital हैं सब से जदा लेड के पास मौझुद है और आपको पता है जो हमारे पास D और F होते हैं इनका पूर शील्डिंग अफ़ेक्ट होता है शील्डिंग अफ़ेक्ट होता गया है बटा यह देखो है आप मारे पास नुकलियस है और सबसे बार वाले लेक्टरान यहां पर पाया जा रहा है दरम्यान में बहुत सारे शेल आ रहे हैं उन शील्डिंग अफ़ेक्ट का मतलब यह होता है कि उसने अच्छे तरीके से D और F अर्बिटल लेड के पास as compared to other elements जादा है जब D और F अर्बिटल के उनके पास तैदादा जादा है तो हर एक आप समयलें आर्बिटल में D और F अर्बिटल जब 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 और पूर शील्डिंग अफ़ेक्ट होने की वज़े से हम सोच रहे थे कि यह जो वेलेंस शेल के यहां एक्जिस्ट कर रहे हैं शायद वो अलेक्टरान अंदर की तरफ आ रहा हो यहां पे एक्जिस्ट कर रहा हो शायद वो अलेक्टरान अंदर इधर कहीं एक्जिस्ट कर जाते हैं इसलिए हमारे पास जो साइज है स्लाइटली जो है आप समझे लें कि जैसे हम इस जगा पे आते हैं तो हमारे पास इसका साइज स्लाइटली श्रिंक हो गया है ज्यादा श्रिंक हो गया है एक्स्टर श्रिंक हो जाता है जिसकी वज़े से जब हम इसके ये वाले उल है उसमें से दो अलेक्टरान लास हो चुके हैं वा प्लस टू वा शो कर चुके हैं नूकलियस में और प्रोटान बढ़ चुके हैं जानी अलेक्टरान प्रोटान पहले बराबर थे अब प्रोटान जादा हो चुके हैं जब प्रोटान जादा हो जाएंगे तो अब इन अलेक् और अर्बिटल से निकालना इंपासिबल होगा जब उन एलेक्टरान को निकालना इंपासिबल होगा तो ये स्टेबल ई पाजिटिव टू आक्सिडेशन स्टेट में हो जाएगा इसलिए और एक और बज़ा ये है कि बच्चो जब ये बेसिकली हमारे पास 6 P2 एलेक्टरान तो 6 S2 एलेक्टरान अपनी औरिजिनल पोजिशन से जएदा अंदर की तरफ अट्रेक्ट हो जाते हैं अब जो P आर्बिटल खाली पड़ा हुआ है उसके अंदर एलेक्टरान का S और P के दरम्यान गैप बहुत बढ़ जाता है S और P के दरम्यान क्योंकि ये शेल जएदा अधर की तरफ अट्रेक्ट हो जाता है तो गैप बढ़ जाता है और फिर इतनी अनर्जी इन के पास मौजूद नहीं होती जैसे आपको पता है ये दो बांड बनाएगा तो नर्जी तो रिलीज होगी वो अनर्जी इतनी काफी नहीं होती कि इन उलेक्टरान को प्रमोट कर फारके अंपायड करके किसी ट्रीके से नमेंसे कोई एक इंपायड करके पी में बहुआ दे और अंपायड एलेक्ट lower- क्रार्ड может rip करें कार्बन ऐसा क्यों कर सकता है बैटा आपको बता हुअ कि कार्बन के अंदर इनेर्ड पेयर एफेक्ट मौजूद नहीं है जब इनट पे रफेक्ट मौजूद नहीं है तो वहां पे जो बिसीकली S और P आरबिटल है उनके दर्मयान जो गैप है S और P आरबिटल है उनके दर्मयान गैप जो है वो कॉंस्टन है बहुत ज़दा गैप नहीं है जब हम यहां से यह बांडिंग में इलेक्टरान यूज क आगे ख़रा के जो नेक्स्ट इसका P खाली पड़ा होता है दो एक एक उलेक्टरान P प एक में है एक хоть में फ़ाली पड़ा होता है यह ऐक्टरान प्रूमोट होके आगे चला गार है और वह अन्पेयड हो जाता है जब grams हो जब शचारान अपनी बांडिंग में जी बचो अभी हम इसमें नेगेटिव ऑक्सिडेशन स्टेट की बात करते हैं फोर ग्रूप ईलिमेंट जो होते हैं इन में ये ज़्यादा अलेक्ट्रो नागिटिव नहीं होते है और ये आम तोर पर नागिटिव उक्सिडेशन स्टेट शो नहीं करते हैं अगसेप्ट कार्बन ठीक है तो इसलिए इसके अंदर हम एक बात करने लगें नागिटिव उक् mostly तो इसकी वज़ा ये है कि इनके electronegativity बहुत कम ज़्यादा नहीं होती बचो इनके electronegativity less होती है ठीक है तो एक line भी लिख लेते हैं कि they have low value of electronegativity इनके electronegativity बहुत कम होती है इसलिए ये electron को खेंचने की ताकत बहुत कम रखते हैं accept carbon कार्बन के electronegativity जो है वो सबसे highest होती है यही वज़ा है कि कार्बन जो है वो negative oxidation state के compound बनाता है जैसे आपने देखा होगा carbon c2 minus 2 की form में भी होता है और c minus 4 की form में भी exist करता है जैसे calcium carbide की अगर हम बात करें तो carbon के उपर minus 2 charge है और इसके उपर charge plus 2 है और अगर हम lithium का carbide बनाएं तो li4c होता है अब इसके उपर charge एक पे plus 4 होगा इस पे charge जो है minus 4 होगा तो जो हमारे पास carbon है only four group element में negative oxidation state शो करता है बाकी कोई भी four group element negative oxidation state शो नहीं करता अब अच्छो हमारे पास क्योंके इसमें दो oxidation state होती है तो एक हम चीज़ पढ़ने लगे हैं इसके अंदर nature of nature of M positive 2 and M positive 4 compounds M positive 2 का मतलब positive 2 oxidation state वाले M positive 4 का मतलब 4 oxidation स्टेट वाले इसके लिए एक हमारे पास rule पढ़ाया जाता है बच्छों हमें इसको हम नाम देते हैं फैजन rule यह जो फैजन rule है यह क्या कहता है बटा यह कहता है कि अगर कैटाइन का साइज छोटा होगा तो उसके compound कोवलेंट होंगे अगर कैटाइन का साइज छोटा होगा तो उसके compound कोवलेंट होंगे अगर कैटाइन का साइज छोटा होगा तो the cation cation with high charge density क्योंकि जो चीज साइज में छोटी होती है उसकी charge density जदा होती है smaller the cation with high charge density make the bond make the bond more covalent more covalent अगर cation size में छोटा होगा उसकी charge density जदा होगी और वो bond को जदा covalent बना देगा यह आसान वर्डिंग में लिख सकते हैं smaller the cation greater will be the amount of covalent character and vice versa smaller the cation greater will be the amount of covalent character and vice versa जैसे बच्चों आपको समझाने के लिए मैं इस side पे थोड़ी सी इसकी explanation देऊ कि हमारे पास suppose करें tin के दो compound है sn positive 2 और sn positive 4 इनमें से covalent काउंस है आइनिक काउंस है इसी ट्रिके से lead की उपर भी हम बात कर सकते हैं तो बेटा अगर मैं आप से कहता हूँ मेरे पास tin है sn positive 2 और एक compound है sn positive 4 यह दोनों oxide compound इसके exist करते हैं तो इसमें मैं आप से कहता हूँ आप जड़ा explain करें कि यह compound आइनिक क्यों है यह compound आइनिक है इसके bond आइनिक है और यह compound जो है वो covalent क्यों है यह compound covalent क्यों है तो आप इसमें बताएंगे कि इस case में अगर हम आते हैं तो 10 के उपर जो charge है वो प्लस टू है और इस केस में आते हैं तो टेन के उपर जो चार्ज है वो प्लस फूर है जतने अलेक्टरान निकालते जाओ या जतना पाजिटिव चार्ज बढ़ता जाए साइस छोटा होता जाता है बच्छो अब कंपेरिजन में इस केटाइन का साइस लार्ज है इसमें से सिर्फ दो अलेक्टरान निकले हुए और इसमें और अलेक्टरान निकल चुके है नुकलेस की तरफ प्रोटान की फोर्स अब अट्रक्शन और बढ़ चुकी है जतना पाजिटिव चार्ज बढ़ता है साइज चोटा होता है, कंपैरिजन में ये स्मालर कैटाइन है, ये साइज में स्माल है, और रूल कहता है, अगर कैटाइन स्माल होगा, उसकी चार्डेंस्टी हाई होगी और उसके कंपाउन्ट होगे, अगर इसका कैटाइन का साइज स्माल है, तो इसकी चार्डेंस्टी होंगे वो आइनिक होंगे तो ये आपके पास आइनिक कंपाउंड बनाता है अब इस चेकप भी बच्चे थोड़े से पूछ रहे होते हैं कि सर ऐसे कैसे है कि ये क्यों कोवलेंट है तो बच्चो आप स्पोज करें ये एक कैटाइन है इसका साइज लाजमी बात है मैं थोड जो आइनिक करीब आएगा तो ये कम उसको अट्रेक्ट करेगा क्योंकि इसके उपर पाजिटिव चार्ज कम है इसके पास अट्रेक्शन कम है तो ये कम शेडिड एरिया देगा इसके बात मतलब ये है कि यहां पे शेरिंग कम की है और शेरिंग कम होने का मतलब ये है कि यह हाँ पे इसके पास कोवलेंट करेक्टर कम है लेकर जब यह वाला कैट आईन है इसका साइज बहुत छोटा है इसके उपर चार्ज बहुत ज़्याद़ है पॉजिटिव चार्ज यह ज़ादा उसको ड्रेक्क करेगा और ये जो हमारे पास एन नेगेटिव आइन होगा वो जादा इसके अंदर इन हो जाएगा ऐसे करके वो ये shaded area जादा देगा इसके पास ये जो covalent character है वो जादा हो जाएगा देखो ये covalent character shaded area है sharing वाला portion इसके पास कम है इसके पास sharing वाला portion जादा है तो इसके पास covalent character जो है वो जैदा होगा इसलिए देखो positive 4 वाला compound more covalent है as compared to positive 2 इसी ट्रीके से बच्छो 10 की अगर हम बात करें lead की तो आप से कहा जाए why pbcl2 is ionic and pbcl4 is covalent आप कहेंगे in case of pbcl2 pb has positive 2 charge in case of pbcl2 pb has positive 4 charge in case of pbcl4 pb has positive 4 charge pbcl2 is larger catein यानि इसका catein का size larger होगा large होगा as compared to positive 4 ये smaller catein होगा तो हमारे पास ये smaller catein है और according to fagen rule smaller catein होगा तो उसके compound more covalent होगे इसलिए इसका compound जो होगा वो जैदा covalent होगा और इसका compound जो होगा वो जैदा ionic होगा ये हमारे पास है ये ही वज़ा है तो हम कह सकते हैं कि अगर मैं आपसे सवाल पूछ लूँ बचो why SNCL2 is why SNCL2 is ionic and SNCL4 is a covalent आप कहते हैं in case of SNCL2, SN has positive 2 charge in case of SNCL4, SN has positive 4 charge SN positive 4 is a smaller catein as compared to SN positive 2 smaller the catein greater will be the amount of covalent character according to the vagin rule therefore SNCL4 is a covalent compound and SNCL2 is a ionic compound तो बच्चों ये थोड़ सा topic logical था थोड़ सा दियान से आप इसको समयने की कोशिश करेंगे और उससे एक दफ़ा आप इसको book से read करें तो उमीद है कि आपको ये चीज़ें अच्छी समझा जाएंगी thank you very much